नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल में। Kanya Rashi June July 2022, पूरी दुनिया देखेगी आपका जलवा, मिलेगी पांच बड़ी कामयाबी। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कन्या राशि वाली जातकों के लिए जून जुलाई 2022 का महीना कैसा रहेगा, वह कौन सी विशेष बड़ी कामयाबी है जो आपको इन दो महीनों में मिलने जा रही है। तो कन्या राशि के जातकों, सबसे पहले हम बात करते हैं तमाम ग्रह गोचर स्थितियों के बारे में। उसके बाद बात करेंगे कि आपका करियर कैसा रहेगा, आपका व्यापार कैसा रहेगा, आपका पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, आपका दाम्पत्य जीवन, एजुकेशन, स्वास्थ्य, लव लाइफ कैसी रहेगी, विदेश की स्थिति, धन की स्थिति कैसी रहेगी, नौकरी मिलेगी या नहीं मिलेगी इन दो महीनों में। तो चलिए सबसे पहले हम तमाम ग्रह गोचरी स्थितियों के बारे में बात करते हैं। तो देखिए, ग्रहों के राजा सूर्यदेव की बात करें तो जून के महीने में ये वृषभ से मिथुन राशि में गोचर करेंगे और जुलाई के महीने में मिथुन से कर्क राशि में गोचर करेंगे। अगर बात करें देवगुरु बृहस्पति की, तो ये जून के महीने में कन्या राशि को आपके सप्तम भाव पे मीन राशि में रहेंगे और 29 जुलाई को ये एक बार वक्री अवस्था में हो जाएंगे। शनिदेव की बात करें तो ये 5 जून को यानी कि कुंभ राशि में वक्री अवस्था में होंगे और 12 जुलाई को ये एक बार फिर से कुंभ से मीन राशि में आ जाएंगे। राहु की बात करें तो ये मीन राशि में रहेंगे और साथ ही साथ अगर हम केतु की बात करें तो ये तुला राशि में रहेंगे, यानी कि आपके दूसरे भाव पे रहेंगे। और आपके राशि के स्वामी बुध ग्रह की बात करें तो ये बुधादित्य राजयोग का निर्माण करेंगे। तो ये थी कुछ ग्रह गोचरी स्थितियां कन्या राशि के जातकों। अब इन्हीं के आधार पर जानेंगे कि आपके लिए ये जून और जुलाई के महीना कैसा रहेगा, कौन सी विशेष बड़ी कामयाबी जो आपको मिलेगी इन दो महीनों में। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कन्या राशि के जातकों, आपका करियर और बिजनेस व्यापार कारोबार कैसा रहेगा जून और जुलाई के महीने में। तो देखिए, करियर के लिहाज से देखा जाए तो करियर के लिहाज से आपको विशेष उपलब्धि प्राप्त होगी, विशेष कामयाबी प्राप्त होगी, क्योंकि जो परिश्रम आपने पहले किया था, जो आपने नौकरी के लिए अप्लाई किया था, तो नौकरी आपको प्राप्त होगी। तो नौकरी के रूप में पहली बड़ी कामयाबी प्राप्त होगी। नौकरी में आपको विशेष लाभ होगा, विशेष कामयाबी प्राप्त होगी। आपके जो बॉस होंगे, आपके जो सीनियर अधिकारी होंगे, वो आपके कामकाज की प्रशंसा करेंगे और आपको चारों दिशाओं से लाभ देखने को मिलेगा। व्यापार के स्थल पर भी आपको विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। दूसरी बड़ी कामयाबी आपको व्यापार में कोई महत्वपूर्ण डील को लेकर मिलेगी। इस डील के फाइनल होने से आपकी आर्थिक स्थिति और वित्तीय मामलों में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। धन की स्थिति काफ़ी मजबूत रहेगी। कन्या राशि को रुके हुए कार्य पूरे होंगे और अनसुलझे मुद्दे सुलझेंगे। जो कार्य अभी तक नहीं बन पा रहे थे या फिर जो कार्य अधूरे पड़े थे उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे, यानी कि इसमें आपको विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी, कई प्रकार के उपलब्धियां प्राप्त होंगी, चारों दिशाओं से आपको लाभ हो सकता है। साथ ही साथ रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा और आय में वृद्धि होगी। साथ ही साथ समाज में मान सम्मान बढ़ेगा और आपकी आमदनी जो बढ़ सकती है इस समय अगर आप प्रयास करेंगे, मेहनत करेंगे तो।
साथ ही साथ अगर कोई भी काम साझेदारी में करते हैं तो उसमें भी विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। आवक बढ़ेगी, आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे। साथ ही साथ लॉटरी सट्टा से लाभ होगा। साथ ही साथ इसमें कोई महत्वपूर्ण आप डिसीजन और फैसले ले सकते हैं व्यापार के स्थल पर। नौकरी पेशा वाले जातकों के लिए नई नौकरी, नई जॉब लगने की उम्मीद है। ये तीसरी बड़ी कामयाबी होगी। जो आपकी नौकरी अभी तक नहीं लगी थी या फिर नौकरी से वंचित थे या फिर प्रयास कर रहे थे और सफलता नहीं मिल पा रही थी, तो निश्चित तौर पर कन्या राशि को विशेष यानी बड़ी आपको कामयाबी प्राप्त होगी। अच्छे लाभ के योग बनेंगे। लाभ के साथ साथ आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे। चारों दिशाओं में मान सम्मान की ख्याति बढ़ेगी और उपलब्धियां प्राप्त होंगी। आपको इसमें अपने घर परिवार में कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने का मौका मिलेगा। घर परिवार में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा, यानी कि घर में कोई शुभ मंगल कार्य होंगे, धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन हो सकता है, शादी विवाह का आयोजन हो सकता है। कन्या राशि को विशेष उपलब्धियों के साथ साथ विशेष आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे, अच्छे कार्यों के लिए जाने जाएंगे। अभी तक जो कार्य आपका रुका हुआ था या फिर जो आपका कार्य अभी तक नहीं हो पा रहा था वो कार्य आसानी से हो जाएगा। साथ ही आपके घर में शुभ मंगल कार्य, धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन होगा। अविवाहित जातकों के नए रिश्ते आएंगे। शुभ मंगल कार्य यानी मांगलिक कार्यक्रम होंगे। बड़े भाई बहनों को सहयोग प्राप्त होगा। बड़े भाई बहन आपके कार्य क्षेत्र में आपकी मदद कर सकते हैं, सपोर्ट कर सकते हैं, जिससे आपको विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी, विशेष लाभ देखने को मिलेगा। कन्या राशि को वैवाहिक जीवन में भी जो उतार चढ़ाव चल रहा था या फिर वैवाहिक जीवन में जो मतभेद चल रहे थे वो खत्म होंगे। और चौथी बड़ी कामयाबी आपको अपने जीवन साथी से संतान को लेकर मिलेगी। पूरी दुनिया आपकी कामयाबी का जलवा देखेगी, क्योंकि आप इतने कामयाब हो जाएंगे कि दुश्मन भी हतप्रभ रह जाएंगे, प्रतिद्वंद्वी भी आपको देखकर हैरान रह जाएंगे। आपकी कामयाबी का जलवा पूरी दुनिया देखेगी, क्योंकि इसमें आप विकास का एक नया परचम लहराएंगे। भाग्य आपका साथ में आसमान पर रहेगा। जो कार्य अभी तक अधूरा था वो कार्य आसानी से पूरा हो जाएगा। निश्चित तौर पर उपलब्धियां कदम चूमेंगी, भाग्य के सितारे चमकेंगे। कुछ ऐसे कार्य आपके पूरे होंगे जो काफ़ी समय से अधूरे पड़े थे। निश्चित तौर पर आपको विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। हर कार्यों में आ रही रुकावटें आपकी दूर हो जाएगी। जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे। जीवन साथी से अच्छे संबंध और मधुर संवाद बने रहेंगे। जीवन साथी के साथ आपके संबंध बहुत ही अच्छे रहेंगे। कोई भी कार्य अगर रुका हुआ या अटका हुआ है वो कार्य आसानी से पूरा हो जाएगा। निश्चित तौर पर इसमें आपको विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। अच्छे कार्यों के लिए जाने जाएंगे। जो कार्य काफ़ी दिनों से नहीं बन पा रहा था वो कार्य आसानी से बन जाएगा। निश्चित तौर पर आपकी उपलब्धियां चारों दिशाओं में फैलेगी। लोग आपका मान सम्मान करेंगे, समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। अच्छे कार्यों के लिए जाने जाएंगे। जो कार्य काफ़ी दिनों से अटके हुए थे वो कार्य आसानी से पूरे हो जाएंगे। निश्चित तौर पर आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं काफ़ी कारगर साबित होगी। जो कार्य काफ़ी दिनों से नहीं बन पा रहे थे वो कार्य आसानी से बन जाएंगे और उपलब्धियां कदम चूमेगी। आपके द्वारा लिए गए निर्णय काफ़ी सराहनीय होंगे। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, सामाजिक प्रतिष्ठा में लोकप्रियता बढ़ेगी। साथ ही जीवन साथी से आपके मतभेद और आपसी तनाव खत्म होंगे और संतान के रूप में बड़ी कामयाबी प्राप्त होगी। साथ ही प्रेम जीवन में खुशियां बरसेंगी। लव लाइफ भी बहुत अच्छी रहेगी। लव पार्टनर कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ काफ़ी अच्छा वक्त बिताने का मौका मिलेगा। प्रेम जीवन में खुशियां बरसेंगी। चारों दिशाओं में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। अच्छे कार्यों के लिए जाने जाएंगे।
साथ ही इसमें नई उपलब्धियां प्राप्त होंगी। आप इसमें जो भी कार्य करेंगे वो चारों दिशाओं में आपके मान सम्मान में ख्याति बढ़ाएगी। साथ ही जो भी निर्णय लेंगे, उचित फैसला लेंगे, वो काफ़ी अच्छा रहेगा। और साथ ही साथ स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ आपकी खत्म हो जाएंगी और शिक्षा के क्षेत्र में आपको पाँचवीं बड़ी कामयाबी प्राप्त होगी और छठवीं बड़ी कामयाबी आपको स्वास्थ्य को लेकर होगी, क्योंकि स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां खत्म होंगी, पुरानी बीमारियों से राहत मिलेगी, पिताजी का सहयोग प्राप्त होगा, साथ ही मित्रों और करीबी रिश्तेदारों का भी सहयोग प्राप्त होगा। विदेश जाने के सपने पूरे हो सकते हैं, विदेश की यात्राएं कर सकते हैं, विदेशी कंपनी से लाभ हो सकता है। साथ ही साथ मान सम्मान और यश की प्राप्ति होगी, ख्याति बढ़ेगी। आप इसमें कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों पर लाभ और आमदनी के स्रोत को बढ़ा सकते हैं, पुराने धन के स्रोत को भी बढ़ा सकते हैं। साथ ही बैंकिंग के क्षेत्र से आपको बड़ी कामयाबी प्राप्त होगी, क्योंकि बैंक क्षेत्र से आपके लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं कन्या राशि को, और इस लोन के मंजूर होने से आपकी आमदनी बढ़ सकती है, आपकी आवक बढ़ सकती है। साथ ही साथ व्यापार को बढ़ा सकते हैं और साथ ही साथ इसमें कुछ नए निर्णय ले सकते हैं, उचित फैसले ले सकते हैं जो आपके कार्य क्षेत्र को बढ़ा सकते हैं। साथ ही साथ इसमें आप यानी कि अपने घर परिवार में बड़े भाई बहनों को सहयोग ले सकते हैं और घर परिवार की सुख सुविधाओं में वृद्धि कर सकते हैं। सामाजिक प्रतिष्ठा में लोकप्रियता बढ़ेगी और साथ ही साथ वाणी पे मिठास आएगी और साथ ही राजनीतिक क्षेत्रों में बड़े लगाव और बड़े पद मिल सकते हैं, बड़ी जिम्मेदारियां बढ़ सकती है। अगर उपाय की बात करें तो कन्या राशि को इन दो महीनों में यानी कि जून और जुलाई के महीने में आपको यानी कि विष्णु सहस्त्र स्तोत्र का पाठ करना है और कोशिश करें कि आप एक रोटी में थोड़ा सा गुड़ जरूर डाल के गाय को जरूर खिलाएं, इससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त होगा और ये दो महीने यानी जून और जुलाई के महीने में आपको अच्छे लाभ के योग बनेंगे। तो ये थे कन्या राशि के जातकों जून और जुलाई 2022 का राशिफल। जी हाँ दोस्तों, जो जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है और बहुत ही ये महत्वपूर्ण दो महीना रहने वाला है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। जय शनिदेव।